सबसे पहले मेरे वीडियो का रियल क्वालिटी देख लीजिए ताकि आप लोगों को यार कोई भी डाउट ना रहे। तो यहाँ पे आपको रियल क्वालिटी आपको थोड़ा सा दिखा दें तो ये है मेरे वीडियो का रियल क्वालिटी, भी थोड़ा सा ये भी है, ये मेरे वीडियो का रियल क्वालिटी है। आपको कैसा मिल रहा है देखने को, लेकिन अभी आप तुरंत देखना। तो ये है इस वीडियो का एडिटिंग क्वालिटी जो कि आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दिल थाम के बैठिए, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद में आप ब्लैक बैकग्राउंड वीडियो एडिटिंग और वो यूट्यूब क्रिएटर्स जो कि कुछ नया वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो ब्रह्मास्त्र होने वाला है। तो यहाँ पर एडिटिंग सीखने से पहले आपको वीडियो रिकॉर्डिंग सीखना होगा, क्योंकि मैं हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कह सकता हूँ जितना इम्पोर्टेंट वीडियो एडिटिंग नहीं, उससे कई ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वीडियो रिकॉर्डिंग। तो मैं वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ करता हूँ कैनन का थ्री थाउजेंड डी कैमरा, नहीं मैं यूज़ करता हूँ वन प्लस आईफोन, नहीं मैं यूज़ करता हूँ एक दस हज़ार का फ़ोन जिसका नाम है इन्फिनिक्स हॉट टेन। और मैं इसका प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है मेरे से भी महंगा फ़ोन आपके पास में होगा और इससे भी अच्छा कैमरा आपके फ़ोन में दिया गया होगा। तो मैं यूज़ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए प्ले स्टोर पे आने वाला एक एप्लीकेशन जिसका नाम है ओपन कैमरा। और लगभग सभी फ़ोन वाले क्रिएटर्स ओपन कैमरा का ही यूज़ करते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए, लेकिन मैं कुछ ओपन कैमरा के हिडन फीचर्स का यूज़ करता हूँ जो कि अभी तुरंत मैं आपको बताने वाला हूँ। और उसे यूज़ करने के बाद मेरा वीडियो ऐसे से कुछ ऐसे हो जाता है और आप भी ये इजीली अपने ओपन कैमरा में करने वाले हो। तो अगर आप नॉर्मली अपने फ़ोन में पहले प्ले स्टोर से ओपन कैमरा को इंस्टॉल करके ओपन करते हो तो कुछ यही तीन से चार फीचर्स आपको मिलते हैं जो कि किसी काम का नहीं होता। और मैं आपको बता दूं एक लाइट एडजस्टमेंट स्टिक भी मिलता है जिसको ऑन ऑफ करने से लाइट का तो पता नहीं बट ब्राइट एडजस्ट हंड्रेड परसेंट होता है, मतलब पूरा वीडियो का ही ब्राइट एडजस्ट जो है वो अप डाउन कर देता है। और अच्छा बात तो ये है कि ये कभी-कभी स्टिक जो है लाइट एडजस्ट के लिए दिया गया है वो काम भी नहीं करता। और एक आपको एक एक्सपोजर लॉक मिलता है जो कि ऑन करने के बाद में भी बैकग्राउंड में वाइट ब्लैक वाइट ब्लैक और yellow lights automatic up down होते रहते हैं। तो भाई ये किसी काम का नहीं है, लेकिन अभी जो मैं ओपन कैमरा के कुछ हिडन फीचर्स आपको बताने वाला हूँ, एक बार इसका ट्राई ज़रूर से कर लीजिएगा, क्योंकि इसको ट्राई करने के बाद में कुछ वीडियो आपका ऐसे से कुछ ऐसे क्वालिटी में कन्वर्ट हो जाएगा और ये बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल लगेगा। लिख के देता हूँ। ओपन कैमरा में इन सभी फीचर्स को ऑन करने के लिए सबसे पहले आपको ओपन कैमरा ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद में आपको ऊपर एक सेटिंग का आइकॉन देखने को मिल जाएगा। आप सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आइएगा तो यहाँ पे आपको एक फ्यूचर देखने को मिलेगा जिस पे लिखा होगा कैमरा एपीआई। कैमरा एपीआई पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। पहला सिलेक्ट होगा, लेकिन हमको सिलेक्ट करना है दूसरा जिस पे लिखा है कैमरा टू एपीआई।
इसको सिलेक्ट करने के बाद में आपको फिर से ऊपर जाना होगा और ऊपर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फेस डिटेक्शन का। इसको आपको सबसे पहले ऑन कर लेना है। उसके बाद में नीचे आप स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो आपको लास्ट एक और फ्यूचर को इनेबल कर लेना है और उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको एक एक्सपोजर लॉक का ऑप्शन और देखने को मिल जाएगा। तो इन दोनों एक्सपोजर लॉक के ऑप्शन को ऑन कर देना है। इन दोनों को ऑन करने के बाद में आप बैक आइए और बैक आने के बाद में बैकग्राउंड से पूरे तरीके से ओपन कैमरा को हटा दीजिए। फिर से रीओपन ओपन कैमरा को करना होगा। उसके बाद में कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। नॉर्मली वही ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, लेकिन कुछ अलग फ्यूचर्स ऐड हो गया है आपके ओपन कैमरा। वो फ्यूचर्स कौन-कौन से है? सबसे पहले आपको एक एक्सपोजर लॉक का ऑप्शन जो आपने ऑन किया था वो एक एक्स्ट्रा में आपको देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद में आपको एक और ज़्यादा अच्छा जो कि फ्यूचर है वो ऐड हुआ है आपके ओपन कैमरा में। ये हिडन फ्यूचर भी आप लोग बोल सकते हो, वो है लाइट एडजस्टमेंट का आईएसओ, जिससे आप लोग बैकग्राउंड एडजस्ट कर सकते हो। और मैं आपको उसके बेनिफिट के बारे में बताने वाला हूँ, लेकिन उसके लिए सबसे पहले मुझे अपने फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करना होगा ताकि आपको थोड़ा बहुत डेमो मैं दे सकूँ। तो यहाँ पे मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया है और ऑन करने के बाद में आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को आपके फ़ोन में मिल जाएगा इन सभी फ्यूचर्स को इनेबल करने के बाद में ओपन कैमरा में। ओके, अब यहाँ पे जो भी फ्यूचर्स ऐड हुए हैं उनके बारे में थोड़ा सा बता दूँ मैं। तो एक एक्सपोजर लॉक आपको और ज़्यादा देखने को मिल जाएगा, आप देख सकते हो। और ये है फेस लॉक, ठीक है। ये दोनों एक्सपोजर लॉक ही हैं, बट एक फेस लॉक होता है और एक लाइट लॉक करता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है बहुत से क्रिएटर्स के लिए, जो कि अगर आप इसका फ्यूचर यूज करते हो तो इससे क्या बेनिफिट होगा वो भी मैं बताने वाला हूँ। उसके बाद में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्यूचर है वो है लाइट का। यहाँ पे आप देख सकते हो, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, थोड़ा बहुत वीडियो क्वालिटी हो सकता है कि इधर उधर हो, बट आप लोग निश्चिंत रहो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ज्ञान तो कहीं से भी लिया जा सकता है। तो यहाँ पे नीचे दो लाइट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, एक आईएसओ का, इसको एडजस्ट करने से क्या हो रहा है अभी आप देख सकते हो, तुरंत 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 ये रहा वीडियो क्वालिटी, जो कि मैंने स्टार्टिंग में दिखाया कि मेरे वीडियो का रियल क्वालिटी यही है। लेकिन आईएसओ एडजस्ट करने के बाद में अभी तुम लोग क्वालिटी देख सकते हो, थोड़ा बहुत वीडियो लैग कर रहा है, बट जैसे ही हम थोड़ा सा ये लाइट इसके दूसरे वाले स्टिक को कम करेंगे, हमारा वीडियो क्वालिटी कुछ ऐसा हो जाएगा। और अगर थोड़ा सा हम इसे और एडजस्ट कर लें तो हमारा वीडियो क्वालिटी कुछ ऐसा हो जाएगा। तो अभी तुम लोगों ने देखा इसका फ़ायदा, आईएसओ का फ़ायदा। यार वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है तो वीडियो को एंड करना पड़ेगा, लेकिन दूसरे पार्ट में हम जानेंगे कि इन सब वीडियोज़ को एडिट कैसे किया जा सकता है। और अगर आपने एक ब्लैक स्क्रीन वाले वीडियो को शूट कर लिया है तो नॉर्मली ज़्यादा वीडियो एडिटिंग के लिए ज़रूरत है ही नहीं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट फ्यूचर मैंने आपको ओपन कैमरा का बता दिया। अगर ये थोड़ा सा लाइटमेंट एडजस्ट नहीं है तो आप लोग इस फ्यूचर का यूज करके अच्छा खासा लाइट एडजस्ट कर सकते हो। आप देख सकते हो ब्लैक स्क्रीन लगा है, लेकिन आईएसओ एडजस्ट करने के बाद में बैकग्राउंड का लाइट ही गायब कर दिया जा रहा है और बस पड़ रहा है लाइट तो हमारे बॉडी पे। तो तुम लोगों ने देखा मैं ऐसे ही Video शूट करता हूँ और एडिटिंग से कुछ एक्स्ट्रा करेंगे, कुछ एक्स्ट्रा लेवल का, जैसे कि अपना चैनल नेम लगाएंगे, प्लस में फिल्टर लगाएंगे, कुछ फेस पे और ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइट्स देंगे, प्लस में फेस पे ब्यूटी ऐड करेंगे। तो ये सब एडिटिंग आपको अगले Video में बताऊंगा। पार्ट टू चाहिए तो जल्दी जल्दी कमेंट करना, और ये Video से भी ज़्यादा वो Video इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सबके लिए। तो ज़्यादा कमेंट आएगा, ज़्यादा Video पे लाइक आएगा, तो अगला Video ज़रूर से आएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर Video अच्छा लग रहा है तो, और ज़्यादा आपको इंटरेस्टिंग वीडियोस एडिटिंग से रिलेटेड इस चैनल पे मिलते रहेंगे। तो जल्दी जल्दी Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।